हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का वेलकम है आपके अपने इस चैनल पे। सो गाइज़, अगर आप लोगों ने CUET PG का एंट्रेंस दिया था, उसमें अच्छे मार्क्स नहीं आए हैं और आपको अच्छा यूनिवर्सिटी नहीं मिल पा रहा है, तो आपके लिए एक और चांस है पीजी के कोर्सेज़ में। यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद ने अपने पीजी के लिए जो फॉर्म है वो निकाल दिए। एक अच्छी यूनिवर्सिटी है, आप लोग यहाँ पर भी एडमिशन करवा सकते हैं अगर आपको CUET में नहीं मिल रहा है तो। बाकी मैं ये बोलूँगा कि CUET में अगर आपके मार्क्स कम भी है तो आप बहुत सारी अच्छी यूनिवर्सिटी है जहाँ पे आप लोग ट्राई कर सकते हैं, काउंसलिंग करवा सकते हैं, एडमिशन हो भी रहे हैं, क्योंकि जहाँ तक हम लोग देख पा रहे हैं, चेक कर पा रहे हैं, कट ऑफ वगैरह कम ही जा रहा है इस साल भी काफ़ी सारे कोर्सेज़ का। तो मैं भी आपका कोर्स उसके अंदर शामिल हो तो आपको भी वहाँ पर भी एडमिशन मिल सकता है। बाकी अगर नहीं मिल रहा है तो आप लोग यहाँ पर यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। इसका जो फॉर्म है वो रिलीज़ कर दिया गया है। हम लोग चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहाँ पे ऊपर एक नोटिफिकेशन प्लेस हो रहा है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं पीजी एडमिशन 2024। हम लोग इस पर क्लिक करते हैं ताकि मैं आपको चीज़ें क्लियर कर पाऊँ, सारी चीज़ें, ठीक है। फॉर्म कैसे भरना है वो भी मैं आपको थोड़ा बहुत इसमें हिंट दे के जाऊँगा, तो प्लीज़ आप लोग जो है इस वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है फॉर्म भरने में या अदर आपको कोई इश्यू आता है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहाँ पर पर्सनली मैसेज करके और अपना जो क्वेश्चन है वो पूछ सकते हैं। यहाँ पर जब आप ऑफिशियल वेबसाइट पे आएंगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर जो है इनके कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं। अगर आपको कुछ भी हेल्प की ज़रूरत हो तो डायरेक्टली आप इनसे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सीधे नंबर दिए गए हेल्पलाइन नंबर है जो कि सुबह ग्यारह बजे से लेकर पाँच बजे तक आपके ऑन रहते हैं। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन लिंक दिया गया है जहाँ से आपको फॉर्म फिल करना है। यहाँ पे फ्रेश रिलीज़ है, मतलब नोटिफिकेशन है जो कि इंग्लिश में है और नीचे हिंदी में। आप कोई सा भी अपना नोटिफिकेशन अपनी सुविधा के अनुसार डाउनलोड करके और क्लियर कर ले चीज़ें। बाकी मैं आपको थोड़ा बहुत यहाँ से क्लियर कर देता हूँ कि कब से लेके कब तक आपके जो फॉर्म है वो यहाँ पर चल रहे हैं और आपको फॉर्म कैसे फिलअप करना है, ठीक है। सो ये फ्रेश रिलीज़ है, आप देख सकते हैं कि फॉर्म जो वो स्टार्ट हुए हैं आपके कब से, सोलह मई से, ठीक है। सोलह तारीख से आपके फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। जब आप पीजी के लिए फॉर्म भरे, देखिए वहाँ पर अलग अलग सेक्शन आएंगे। पीजी के लिए ये वाला नाम यहाँ पर लिखा रहेगा पीजीएटी, ठीक है, ये आप ध्यान रखना। और यहाँ पे देखिए last date for registration and final submission of application form, यहाँ पर देखिए क्या है, पाँच जून, यानी कि आप पाँच जून तक अपना फॉर्म जो है वो कंप्लीट कर सकते हैं। उससे पहले पहले ही आप लोग यहाँ पर फॉर्म को फिल कर लीजिएगा, मैं आपको यही राय देना चाहूँगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर काउंसलिंग वगैरह जो है वो आपकी स्टार्ट हो जाएगी आपके एग्ज़ाम के कुछ दिन बाद में, ठीक है। तो यहाँ पर ये कुछ कोर्सेस है, आप लोग देख सकते हैं। इसके अंदर आपके थर्टी टू कोर्सेस है, यहाँ पे आपके thirty four sorry twenty four course है। तो आप अपना जो कोर्स है वो यहाँ पर देख लेंगे। बाकी देखिए एग्ज़ाम जो है वो आपका यहाँ पर ऑनलाइन भी होगा एंड ऑफलाइन भी होगा, ठीक है।
ऑनलाइन भी होगा और ऑफलाइन भी होगा। ये सेंटर है प्रयागराज है, लखनऊ है, कानपुर है, गोरखपुर है, वाराणसी है, ठीक है, बरेली है। तो ये कुछ उत्तर प्रदेश एंड न्यू दिल्ली, ठीक है। तो ये कुछ सेंटर है जो कि आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाले गाइस। अगर हम लोग बात करें ऑनलाइन ओनली, ठीक है, तो ये होगा आपके भोपाल में, कोलकाता में, पटना में, तिरुवनंतपुरम में। तो ये चार सेंटर जो है वो आपके दिए गए हैं ऑनलाइन के लिए, ठीक है। बाकी में I think offline आपका यहाँ पर होगा पेपर, तो और भी ईजी है। अगर ऑफलाइन पेपर होता है तो आपको ज़्यादा डिफिकल्टी नहीं होती है, पेपर आपके हाथ में आता है, अच्छे से देखते हैं आप और जो है आप अच्छे से पेपर को कर पाते हैं। यहाँ पर आप देखिए मैक्सिमम जो मार्क्स है फॉर ऑल कोर्सेज, ठीक है, तो जो है चौबीस पच्चीस के लिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं तीन सौ, यहाँ पर जो है तीन सौ नंबर का पेपर होगा एंड पचास एक सौ पचास जो है मल्टीपल चॉइस के आपके क्वेश्चन यहाँ पर होंगे, ठीक है। एंड यहाँ पर देखिए there will be no negative marking for wrong answer. ये अगर आप कोई क्वेश्चन गलत करते हैं तो आपको नेगेटिव मार्किंग जो है वो नहीं देखने को मिलेगी, मीन्स ये एक प्लस पॉइंट है। अगर आप जो है क्वेश्चन सारे अटेम्प्ट करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई इश्यू नहीं है, क्योंकि यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है there will be no negative marking for wrong answers. अगर आप गलत आंसर कर रहे हो तो आपको जो है यहाँ पर मार्क्स नहीं कटेगा। अगर हम लोग एडमिट कार्ड डाउनलोड की बात करें तो वन वीक बाद में जो है आपका यहाँ पर एडमिट कार्ड भी आप जो है डाउनलोड कर सकते हैं। एग्ज़ाम का डेट वगैरह भी यहाँ पर I think दे रखा है गाइस। ओके, तो ये कुछ ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन थी जो कि मैंने आपको यहाँ पर बताई। आपका पेपर कैसे होगा, कहाँ कहाँ होगा, ऑफलाइन ऑनलाइन सारा मैंने आपको बताया, फॉर्म कब से लेके कब तक फिल होगा, ठीक है। ये आपको क्लियर हो गया नोटिफिकेशन से। अब हम लोग क्लिक करते हैं यहाँ पर लिंक फॉर रजिस्ट्रेशन करते हैं यहाँ से। तो यहाँ पर देखिए जब आप उस पर क्लिक करते हो तो वह यहाँ पे फिर से वही फ्रेश रिलीज बता रहा है, आप अपनी सुविधा के अनुसार हिंदी इंग्लिश जिसमें करना चाहे उसमें कर सकते हैं। यहाँ पर ये देखिए ये सारे कोर्सेस है पी जी एटी के अंदर वन में जो है ये सारे कोर्सेस है, ancient history, economics, education, English literature, English language, Hindi, ठीक है, ये सारे कोर्सेस है। हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस सारे इसी के अंदर आपको देखने को मिलते हैं। फिलोसॉफी है, ज्योग्राफी इसके अंदर, हाँ ये रहा ज्योग्राफी, ठीक है। तो ये सारे कोर्सेज इसमें है, एल एल बी वाले इसमें कोर्सेस है एंड पी जी एटी सेकेंड के अंदर ये है। तो जब आप फॉर्म फिल करें तो प्लीज़ आप थोड़ा ध्यान से और केयरफुली फॉर्म को फिल करिएगा। जैसे अगर आपको पॉलिटिकल साइंस करना है तो आप इस वाले पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे हम लोग देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है सिलेक्ट एप्लीकेशन फॉर्म, तो हम किस पे करेंगे, यहाँ पे देखिए सारे आ गए, फर्स्ट सेकंड भी है, तो हम इसी पे क्लिक करेंगे, क्लिक करके प्रोसेड कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर देखिए सारा बता रहा है, और भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, यही सारा था। पाँच जून तक जो है आपका फॉर्म फिल यहाँ पर होगा, सोलह मई से स्टार्ट हुआ है और पाँच जून तक आप जो है यहाँ पर अपना फॉर्म जो है वो फिल कर सकते हैं गाइस। ओके, तो यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन का एक नोटिफिकेशन फ्लैश हो रहा है उस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आप जो है सबसे पहले अपना जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट करेंगे, मतलब ये सारा प्रोसेस आपको करना है, जिसमें देखिए आप अपना फुल नेम देंगे, ठीक है, एंड फिर से आपको वापस एंटर करना है। कंफर्म बोल रहा है कि एप्लीकेंट का नेम यानी कि आपका खुद का नाम पूछ रहा है ये, ठीक है। उसके बाद एप्लीकेंट फादर्स नेम, आपका फादर्स नेम देना है, मदर्स नेम देना है। यहाँ पे नेशनलिटी में इंडिया या अगर आप बाहर के हैं तो अदर आ जाएगा। Mobile number, email ID, confirm email ID, gender और डेट ऑफ बर्थ, ये फिल करना है। दो चीज़ का खासकर ध्यान रखना, ईमेल बिल्कुल सही भरना, मोबाइल नंबर बिल्कुल सही भरना, ये चीज़ें गलत मत करना, ये आपको आपकी काउंसलिंग तक काम में आने वाली है गाइज, ये आपको ध्यान में रखना है। क्लियर। अब देखिए ये पहला प्रोसेस हो गया। उसके बाद आपको यहाँ पर देखिए यूज़र नेम पासवर्ड आपके मैसेज के थ्रू पता चल जाएगा। एंड फिर देखिए आगे फिर आपको एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना है, एकेडमिक डिटेल वगैरह वो पूछेगा, फिर फोटो सिग्नेचर बस ये अपलोड करना है और आपको फीस जो है वो सबमिट कर देना है। तो इस तरीके से जो है आपको अपना जो फॉर्म है वो स्टेप बाय स्टेप फिल करना है। ओके, अब अगर आपको यहाँ पर और भी कोई प्रॉब्लम आती है गाइज़ तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं ज़रूर उसका रिप्लाई करूँगा। अदरवाइज़ आप लोग जो है मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहाँ मैसेज कर सकते हैं। अच्छी यूनिवर्सिटी है, आप लोग यहाँ पर एडमिशन करवा सकते हैं। ये एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, स्टेट यूनिवर्सिटी नहीं है। आप लोग यहाँ पर भी देखिए लिखा हुआ भी है ए सेंट्रल यूनिवर्सिटी, ठीक है। तो आप यहाँ पर एडमिशन करवा सकते हैं, काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटी है। अगर आपका CUET का अच्छा नहीं गया है और बाकी आपको यहाँ पर लेना है तो आप ज़रूर से काउंस ये इनका एग्ज़ाम दे सकते हैं, ठीक है। सो इस वीडियो में गाइज इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का थैंक यू सो मच।